Hello guys, once again welcome to our channel DHD home. तो दोस्तों एक बार फिर से हर बार की तरह खूबसूरत 3D मॉडल्स के वीडियोस हम लेकर आते हैं, लेकिन इस बार जो आप देख रहे हैं ये जो 3D Model है वो अभी प्रिपेयर नहीं है, इसका आधा अधूरा वर्जन ही बनाया गया है। देख रहे हैं आपकी दीवार कहीं छज्जा कहीं कहीं भी कुछ भी बना हुआ है, लेकिन इस बार हम आपको नक्शे की विज़िट करवाएंगे। अगर आपको naksha पसंद आता है, आपको 12 फीट की चौड़ा ये प्लॉट के साइज़ के साथ, तो उसके बाद हम इसका 3D वीडियो आपको प्रोवाइड करवाएंगे। अगर आपको ये पसंद आता है तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करिएगा। अगर इसकी 3D वीडियो देखना चाहते हैं तो, अगर किसी प्रकार की कोई चेंज भी है तो वो भी मुझे बता दीजिएगा। मैं उसके नक्शे की विजिट कराऊंगा, पहले Ground Floor और फिर First Floor, उसका 2D Model और 3D वीडियो इसके बाद आएगी, जब आप इसको वीडियो को लाइक करेंगे और इस पर कमेंट करेंगे कि आप इसका 3D आपको देखना है। तो जैसा कि आपने डिस्क्रिप्शन में पढ़ा था कि प्लॉट की जो चौड़ाई है वो है फ्रंट से 12 फीट और जो लंबाई है वो है अड़तालीस, सॉरी चालीस फीट। तो बारह बाई चालीस का ये आपका प्लॉट का साइज़ है। लेफ्ट से इसकी सीढ़ियों के पास से एंट्री होती है और साइड, राइट साइड में आपका पीछे का पोर्शन दिख रहा होगा। इसकी सारी की सारी डिटेल मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। वीडियो को शुरू से लास्ट में तक देखिए और प्लीज़ नक्शे को समझिए ताकि आप अपने लिए एक अच्छा और खूबसूरत घर का डिज़ाइन बनवा सकें। तो हम बताना चाहते हैं, सबसे पहले आपकी बार सारी दीवारें जितनी भी है वो 9 इंच में होंगी और ना सॉरी 4 इंच में दीवारें होंगी, 9 इंच की कोई भी दीवार नहीं होने वाली है। 12 फीट चौड़ाई आपकी प्लॉट है जिसमें आपको 11 फीट 4 इंच अप्रॉक्सीमेटली चौड़ाई मिल जाती है अंदर ही अंदर, जिसमें आपको एक साइड में 6 फीट की चौड़ी सीढ़ियाँ लेनी है। ये एक साइड से जो फ्लैग देख रहे हैं ये सीढ़ियों की चौड़ाई है 2.5 फीट और एक साइड से 2.5 फीट है, बीच में थोड़ा गैप दिख जाता है जिसमें आपको सामान नीचे से ऊपर तक ले जाने में आसानी होगी। तो 6 फीट चौड़ी ये सीढ़ियाँ हैं और लंबाई की अगर बात कर ली जाए तो ये 10 फीट की लंबाई में ही सीढ़ियाँ बन जाती हैं। पार्किंग की अगर बात कर ली जाए तो हमने पार्किंग के लिए 13 फीट जगह लंबी छोड़ी है, आप इसको एक्सटेंडेड कर सकते हैं 13 फीट से ज़्यादा। मतलब सीढ़ियाँ और पार्किंग आपको लगभग 11 फीट 4 इंच चौड़ाई और 13 फीट चौड़ाई में आपको पार्किंग और सीढ़ियाँ मिल जाती है। यहाँ पे आप मेन गेट लगा सकते हैं। आफ्टर that जैसे आप आगे की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ अगर जब आपकी पार्किंग नहीं होती तो आपकी मेन एंट्रेंस यहाँ दरवाजे से हो जाती है। दरवाजे से जैसे आप अंदर की तरफ आते हैं आपको लगभग सात से सात फीट चौड़ा और 5 फीट लंबा एक ओपन किचन मिल जाता है, जिसका किचन का साइज़ मैंने आपको बता दिया है। और बाकी जो जगह बचती है वो लिविंग एरिया के लिए बचती है। अगर इस वॉल से लेके इस वॉल से आगे की वॉल तक का जो बीच का डिस्टेंस है वो है 11 फीट है। तो 11 फीट में आपको ये living area with kitchen open के साथ आपको मिल जाता है, जिसमें सिटिंग प्लान भी अरेंज हो जाता है और एक साइड में आपको किचन भी। और यहाँ से आपका दरवाजे की तरफ एंट्री होती है अंदर की तरफ। तो अंदर आपको बेडरूम 10 फीट लंबा मिलता है और चौड़ाई की अगर बात करें तो 11 फीट 4 इंच चौड़ाई आपको बेडरूम मिल जाता है। आफ्टर that पीछे की तरफ में आपको एक कॉर्नर में ही आपको एक टॉयलेट बाथरूम मिलता है, जिसकी चौड़ाई 6 फीट है और लंबाई 4 फीट है। मतलब आगे पीछे चार बाई छः का आपको ये टॉयलेट बाथरूम मिल जाता है। लेकिन उसके साथ में आपको ये ओ टी एस वेंटिलेशन के लिए साफ्ट खुली छोड़ेगी, जो कि ग्राउंड फ्लोर पे स्टोरेज के काम आएगी और ऊपर से वेंटिलेशन का काम करेगी। मतलब इसके ऊपर जाली लगी होगी ताकि जिसमें आपका वेंटिलेशन नीचे से ऊपर तक आसानी से हो जाए। तो अभी आपने जो देखा था वो उसका ग्राउंड फ्लोर था। First floor में आपको एक बार थोड़े से अच्छे से समझा देता हूँ। ग्राउंड फ्लोर और First Floor में सिमिलरिटीज़ है। पीछे का portion same bedroom, toilet bathroom और ओटीएस वही रहेगा, उसी को फॉलो करना है। लेकिन आगे का एरिया थोड़ा सा बदल जाता है, क्योंकि सीढ़ियों के लिए जो जगह छोड़ी गई थी वो आपके सीढ़ियों की जगह के लिए आपको वही ग्यारह फीट लंबाई में और छः फीट चौड़ाई में आपको सीढ़ियों के लिए अलग पोर्शन कर देना है। मतलब इस तरफ में आपको जो जगह बचेगी वो आपको छज्जे की तरफ में आपको किचन रखना है। किचन की एक साइड में आप स्लैब बन सकती है और किचन के साइड से ही आप पास होके आप बालकनी की तरफ जा सकते हैं। मतलब बालकनी के ओपन टू किचन के साथ ही होगी और मतलब किचन का यहाँ पे आप दरवाज़ा लगा सकते हैं बालकनी के लिए, जिसमें आपको बंद भी कर सकते हैं। उसके बाद ये जो किचन का एरिया है वो लगभग आप जैसे आपको पता है कि ग्यारह फीट चौड़ाई अंदर बसती है, जिसमें आपको छः फीट का सीढ़ियाँ होने की वजह से लगभग आपको छः फीट सीढ़ियाँ अगर लेंगे तो उसके बाद जो जगह बचती है वो पाँच फीट बच जाती है, जिसमें आपको किचन बन, बन जाएगा ये। तो किचन के बाद जैसे आप आगे की तरफ बढ़ते हैं तो आपको एक टॉयलेट बाथरूम मिलता है, जो कि आप देख रहे हैं पाँच फीट चौड़ा और चार फीट लंबा है ये टॉयलेट बाथरूम। और उसके बाद जो ये लंबा स्पेस बच जाता है वो लिविंग एरिया के काम आएगा। लिविंग एरिया पीछे के बेडरूम का साइज़ और ग्राउंड फ्लोर के बेडरूम का साइज़ और टॉयलेट बाथरूम सिमिलरिटीज़ वही है जो दीवार के ऊपर ही दीवार रहने वाली है। लेकिन आगे की जो दीवार है ये दीवारें थोड़ी सी आगे की तरफ एक्सटेंड हो जाती है, जिसमें आपको बड़ा सारा लिविंग एरिया मिलता है विद अटैच टॉयलेट बाथरूम के साथ में। तो ओवरऑल ये इसका First Floor था, जो कि आपको अच्छे खासे तरीके से समझ में आ चुका है। इसका अगर आप 3D Model देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट ज़रूर करिए, हम इसका 3D वीडियो जल्द ही लेकर आएंगे। अगर ये आपको naksha आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और जल्दी से मुझे हंड्रेड के सब्सक्राइबर तक एटलीस्ट पहुंचा दीजिए और वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स तक, ताकि वो नक्शे भी देख पाएँ। अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है पर्सनली कस्टमर, किसी भी कस्टमर जो अपने लिए घर का डिज़ाइन तैयार करवाना चाहता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट की डिटेल्स है, वहाँ से आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जो अपने लिए घर का डिज़ाइन बनवा सकते हैं। हम naksha 3D Model का वीडियो, अपार्टमेंट्स, होटल, स्कूल, कॉलेज सभी डिज़ाइन करते हैं। आशा करता हूँ आपको हमारा काम पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।